काश LearnoHub एप्लीकेशन का यूज़ करना कोई मुझे प्रॉपर बता देता तो आज मुझे घर में ये ना सुनना पड़ता कि मैं सिर्फ दिन भर यूट्यूब देखती रहती हूँ।
तो बच्चों, आप लोग सोच रहे थे ना कि आपको LearnoHub एप्लीकेशन किस तरीके से यूज़ करना है, उसका प्रॉपर एक इंट्रो मिल जाए, तो उसके लिए मैं आ चुकी हूँ आपको उसका इंट्रो देने के लिए। किसी भी एप्लीकेशन को यूज़ करने से पहले सबसे पहले आपको क्या करना होता है, आपको वो अपने एंड्रॉयड फ़ोन के प्ले स्टोर से उसको डाउनलोड करना होता है। तो आप डाउनलोड करेंगे, आपके पास LearnoHub एप्लीकेशन स्टोर हो जाएगा आपके फ़ोन में। फिर जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद वहाँ पर आपके लिए ऑप्शन आता है रजिस्टर योरसेल्फ। जैसे ही आप रजिस्टर योरसेल्फ करते हैं तो वहाँ पर कॉलम आएगा name, email ID, your number and your password. ये सारी चीज़ें जब आप फिल कर लेते हैं तो आपके पास आपके रजिस्टर्ड नंबर पर आता है वन टाइम पासवर्ड, जिसको आप कहते हो ओटीपी। जैसे ही आप ओटीपी को देखते हो, वहाँ पर फिल करते हो, आपका LearnoHub एप्लीकेशन जो है यूज़ करने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे ही वो तैयार होगा तो वहाँ पर आपको मेंशन होती है क्लासेस। अब यहाँ पर जो ये क्लास सिक्स्थ है, जो भी क्लास से स्टार्टेड है, वो आपको रिप्रेजेंट करते हैं कि वहाँ पर वो जो बोर्ड है वो है आपका CBSE बोर्ड। और जहाँ पर भी ICSE class sixth seventh लिखा गया है वो आपको रिप्रेजेंट करते हैं ICSE बोर्ड के लिए। अब सपोज कि आपने चूज़ किया है ICSE class sixth, तो जैसे ही आपने क्लिक करा ICSE class sixth पर, आपके लिए ओपन हो जाते हैं सब्जेक्ट्स। तो जहां पर आपको दिखेगा physics, chemistry, mathematics and SST। अगर आपने वहां पर फिजिक्स को चूज किया तो जैसे ही आप फिजिक्स पे क्लिक करेंगे तो क्लास सिक्स्थ में जो चैप्टर्स के वीडियोस टीचर बना चुका है वो यहाँ पर आपको दिखने लगते हैं। तो आपको क्लास सिक्स्थ ICSE का जो पहला चैप्टर है वो मैटर, अगर आपने उसको पढ़ना चाह रहे हो तो मैटर आपको दिखेगा। जैसे आप मैटर पे क्लिक करोगे तो आपको टीचर का वीडियो ओपन हो जाता है। उस वीडियो को अगर आप स्क्रॉल करते हो नीचे की तरफ, आपको वहां पर मिलता है टाइम स्टैम्प। टाइम स्टैम्प जैसे ही आपको मिलता है तो उससे क्या होने वाला है, आपको वहां से ये इंफॉर्मेशन मिलती है कि किस टाइम स्टैम्प पर टीचर ने किस टॉपिक को कवर किया है। क्लियर? तो अगर आपको वो टॉपिक पढ़ना है जाके तो आप उतने टाइम स्टैम्प पर जाकर उसको ईजिली पढ़ सकते हो। अब और अगर स्क्रॉल करते हो तो टाइम स्टैम्प के नीचे आपको मिलता है ask a question, DPPs, online test, notes.
ये सारे सेक्शंस आपको दिखने लगते हैं। अगर आपने वीडियो सुन लिया अच्छे से तो वहाँ पर आपके पास उस वीडियो में अगर कुछ छोटू सा भी डाउट है ना, तो यहीं पर डायरेक्ट आपके लिए सेक्शन है आस्क का डाउट का, उस पर अगर आप क्लिक करते हो तो आपके पास ओपन होता है ask by typing, ask by voice, ask by image and explore. अब कुछ लोगों को अगर टाइप करके पूछना है तो टाइप करके पूछ सकते हो, कुछ लोगों को अगर अपना वॉइस इंसर्ट करके पूछना है तो वैसे भी पूछ सकते हो, अगर किसी को इमेज के थ्रू पूछना है तो आप इमेज के थ्रू भी पूछ सकते हो। और ये जो आपका डाउट है डायरेक्टली जाता है हमारी टीम के पास और वहाँ पर एक्सपर्ट्स इसका जितनी जल्दी हो सके उसका आंसर देने का ट्राई करते हैं। तो ये तो बात हो गई आस्क अ डाउट सेक्शन की। अगर आप बैक करोगे तो आस्क अ डाउट के बगल में आपको दिखते हैं D P Ps, online test notes. D P Ps का मतलब क्या है यहाँ पर? Daily practice problems. जब आप इस वीडियो को पूरा सुन लेंगे तो आप अगर डी पी पीस लगाना चाहते हैं तो उसमें आपको मिलते हैं अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी क्वेश्चंस। उन ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है। आपको पहले वो खुद अटेम्प्ट करने हैं और उनको क्रॉस चेक करने के लिए यहीं पर डाउनलोड सॉल्यूशन का भी ऑप्शन होता है, जहां से आप उनके सॉल्यूशन को भी देख सकते हैं। और सॉल्यूशन को क्रॉस चेक करके आपको ये पता चलता है कि आपने आज जो समझा है उससे आपके कितने क्वेश्चंस अच्छे से आपके सॉल्व हो रहे हैं। तो ये बात हो गई डीपीपीस की। अगर आप बैक करोगे तो डीपीपीस के साथ साथ आपको ऑनलाइन टेस्ट भी देखने को मिलते हैं, जिसमें भी आपके पास क्वेश्चंस अवेलेबल होते हैं। आप उनको अटेम्प्ट करेंगे, आपके पास सॉल्यूशन भी देखने का ऑप्शन रहता है, आप सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। साथ ही में ऑनलाइन टेस्ट के बगल में ही आपको नोट्स मिलेगा, तो जो भी चैप्टर आपने अभी समझा है, करा है, उसके नोट्स भी आपको अवेलेबल होंगे वहीं पर ही। तो ये तो रहा पूरा मैंने आपको इंट्रो दिया है कि किस तरीके से आप अगर ऐप का यूज़ कर रहे हो, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल आपके लिए हैं। तो I hope जितने लोगों का भी ये डाउट था कि ऐप को किस तरीके से यूज़ करना है, वो आपको सारे जवाब मिल गए होंगे। तो यहीं से आप ऐप के थ्रू ही सब चीज़ें कर सकते हो, वीडियोस के साथ साथ, क्वेश्चंस के साथ साथ डाउट भी पूछ सकते हो। तो आप जाइए, आप जाकर अपना LearnoHub एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और उसका यूज़ करिए।